मानी अध्यक्ष जी हर वक्ता ने चर्चा के शुरुवात जनादेश की व्याक्षा करते हुए की दो परसपर विरोधी व्याक्षा हैं इस सदन में जनादेश की रखी गई ही सत्ता पक्षका कहना है कि ये जनादेश गठबंदन की सरकार के लिए था कोईलीशन के लिए था मेरी और से प्रतप्रश्ण पूछा गया है कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलिशन के लिए था ये प्रश्ण अभी तत अनुक्तरी है मैं उम्मिद करूंगी कि कल पधानमंत्री जवाब देते हुए अपनी बात इससे शुरू करें कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलिशन के लिए था अध्यक्ष जी जनादेश की जो भी आख्या चाहें आप सुविकार करें लेकिन एक द्रिश्य जो इस सदन में उपस्थित हो रहा है उसकी अंदेखी आप नहीं कर सकते आज से पहले इस सदन में एक दल की सरकार होती थी और बिखरा हुआ विपक्ष होता था लेकिन आज बिखरी हुई सरकार है और एक जुत विपक्ष है क्या ये जुश्य अपने आख में जनादेश की अवहेलना की खुली कहानी नहीं कह रहा लेकिन अध्यक्ष जी ये इतिहास में पहली बार नहीं हुआ जबकि राज का सही अधिकारी अपने राज्या अधिकार से वन्चित कर दिया गया त्रेता में यही घटना राम के साथ घटी थी राज पिलग करते करते बनवास दे दिया गया ग्रापर में यही घटना धर्मराज युदिश्टिर के साथ वेपी थी जब धूर्ट शक्नी की दुष्ट चालों ने राज्य के अधिकारे को राज्य से बाहर कर दिया था अध्यक्ष जी यदि एक मंधरा और एक शक्नी राम और युधिश्टिर जैसे महापुरुशों को सत्ता से बाहर कर सकते हैं तो हमारे खिलाब तो कितनी मंधराएं और कितने शक्नी करते हैं हम राज्य में बने कैसे रह सकते हैं अध्यक्ष जी शाद गामराज और सुराज की नियत ही यही है प्लीज गुहान दो में गवस्पी तो इंटरस्टिग अध्यच जी गामराज और सुराज की शायद नियती ही यह है कि वो एक बड़े ज्टके के बाद मिलता है और इसी लिए मैं पूरे विश्वाज से कहना चाहती हूँ कि जिस दिन 28 तारिक की दोपहर को मेरे हदर्ण ये नेता आतल विहारी वाजपई ने इस सदन में रानवन त्रिपत से अपने त्याद पत्र की घोशना की थी हिंदुस्तान में उस दिन गामराज जी की भूमी का तैयार हो देती हिंदुस्तान में उस दिन सुराज की नियू पड़ देती कूर दर्शन के सामने जीवन प्रसारन देखने वाला हिंदुस्तान का वो मतदाता उनके अत्याद पत्र की घोशना के साथ करह उठा था यह अन्याय हुआ है अन्याय हुआ लेकिन अध्यक्ष जी अन्याय कभी ये स्वीकार नहीं करता कि वो अन्याय कर रहा है अन्याय तो अपने स्वार्थ को सिध्धान्त का बाना पहिना कर इस तरह प्रस्तूत करता है जैसे सबसे बड़ा न्याय कर रहा है और यही सदर में घटा, धर्म निर्पेक्षिता का बाना पहिन कर, हम पर सामप्रदाइक्ता का आरोप लगा कर, ये तमाम लोग एक साथ हो गए, एक जित हो गए, तह था मेरे नेताने उस समय, धर्म निर्पेक्षिता बना हम सामप्रदाइक्ता पर राष्ट्रिय बहिस होनी चाहिए हम चाहते हैं कि इस देश के संविधान निर्माताओं ने धर्म निर्पेक्षता की क्या कलपना की थी और इस देश के शासकों ने उसे किस वरूप में ढाल दिया इस पर राश्ट्रिय भाइस होनी चाहिए अब दक्ष जी हम सामपदाइक हैं हाँ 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 हम सामपदाइक हैं क्योंकि हम वंदे मातन गाने की वकालत करते हैं हम सामपदाइक हैं क्योंकि हम राश्ट्रिय ध्वज के सम्मान के लिए लड़ते हैं हम सामपदाइक हैं क्योंकि हम धारा 370 को समान करन हम सांपदाइथ है कि हम हिंदुस्तान में कुर्च के वर्धुम् का है कि हम सानपदाइथे है कि हम हिंदुस्तान में समा난ादरिक संधिता बनाने की बैजित परने के हम साम पड़ा इखे अगजजी तो कि हम काश्पीरी शामार्खियों के बर्द को जबान देने का हैं अगजजी यह सद्वा है यह धर्म निर्पेच है दिल्ले की सर्दों पर तीन हवासिखों का तक्तियां के वहाले वह को पर हैं उखिस आप तो साक्षी हैं मुझा नहीं हूँ आप मंदेर जाने से रोका गया और है कर दो कर दो कर दो आडने गार्दिया प्रामूंदिर का शिलान रास एक हर्यजिंसे टो अध्यक्जी, मैं कह रही थी, ये सेकुलर हैं, ये कौंग्रेस जन्ट, दिल्ली की सडकों पर तीन हजार सिक्थों का तक्याम करने वाले ये कौंग्रेस्मेंट सेकुलर हैं, और आप दिहार के साक्षी हैं, अध्यक्जी, मुसलिम और यागव का छोड़ वैचा कर, लाई की सब्सक्राइब करने वाले ये जलतादर वाले सेक्ड़ा तो दूसरे सदस्यों को कम से कम हमारे जैसे लोगों को यह अनुवत देनी चाहिए कि उनकी बात हम सुन सके मैं नहीं जानता किस रोश में लोग बोल रहे हैं आप से बहुत से रोश वालों को मैंने देखा है ये जब सुष्मा जी बोल नहीं है उनकी बात को सुनना चाहिए और जिनको उत्तर देना हों पर उत्तर देना चाहिए अध्यक्ष जी मैं उनके सेकुलर प्रिडेंशन का जिक्र कर रही थी अध्यक्ष जी अपने वोच बेंट को खुश करने के लिए निर्दोश रामभक्तों पर गोलियों से भूनने वाले ये सपा वाले सेकुलर चकमा शर्रार्थियों को भगाने वाले और घुस्पैटियों को बसाने के वकालत करने वाले ये 25 सेकुलर सच्चाई तो यह है अध्यक्ष जी कि हम सच्चाई तो यह है अध्यक्ष जी कि चुंकि हम अपने हिंदू होने पर शर्मिन्द की महसूस नहीं करते हैं इसलिए हम तमिनल हैं इसलिए हम सामतदाई हैं और इस देश में जब तक आप अपने हिंदू होने पर शर्मिन्द की महसूस नहीं करते हैं आपको इन तथा कतित बुद्धी जीवियों से सेकुलर होने का सेटिफिकेट नहीं मिल सकता है अजजजी सेकुलर्जम की हमारी परिवाशा यह है कि एक हिंदू अच्छा हिंदू हो एक मुसलमान अच्छा मुसलमान एक सिख अच्छा सिख हो एक इसाई अच्छा इसाई और सब अपने अपने पंथों का अनुसरण करते हुए एक दूसरे के धर्मों का आदर कर यह हमारी परिभाशा है लेकिन इनका सेकुलर्जम हिंदू को गाली देने से शुरू होता है और अगर आप उस गाली देने के कारिकम में शिर्कत नहीं करते तो आप सेकुलर हो ही नहीं सकते और मैं कहना चाहती हूं सरकार या ना सरकार हमें सेकुलर्जम की यह परिभाशा मानने नहीं अध्यक्षी आज से पहले तो केवल हिंदूत पर प्रश्चन लगाया जाता था हिंदूत शब्द के हमसे मायने पूछे जाते थे लेकिन पिछले विश्वास मत पर चर्चा सुनते सुनते मेरी आखें दबदबा गई जब इस सदन में भारतियता शब्द पर भी प्रश्चन लगा हूं आज से पहले तो कहते थे इंडियन नेस इंडियन निशनलिटी की बात कर सकते हो लेकिन इसी सदन में चर्चा के दौरान कहा गया मैं तो बहुत कद्र करती हूं मुरा सुली मा देगा एक उम्मीद चंदशेखर जी से जरूर थी पता नहीं क्यूं कौर्वों की सभा के भिश्चन पितामे की तरह आप भी मौन सादे रहे हूं अध्यक जी मैं अपने मित्र मुरा सुली मारंजी से बहुत अदब से यह कहना चाहूंगी भारतियता के माने कहीं पूछने जाने की जरूरत नहीं है अरे भारतियता कार्थ यही है कि भारतियता के माने यह है कि जम्मु के राजमाचावल और पंजाब की मक्टी की रोटी से लेकर दक्षिन के इडली डोसे तक सारे आहार भारत वर्ष के आहार भारतियत आशार्थ यही है कि अमरनाथ से लेकर रामिश्वरम पर सारे तीर्थ भारत वर्ष के तीर्थ हैं आप पूछते हैं कि एक संस्कृति के क्या माइने हैं तो प्रिखोर संग्रों धिल यहां देखा हो जब देख़ना और द्रौज पस्ट के माइन यहीं है कि शिव का भक्त अमर्नाथ का जल लेकर रामिश्वर्म के पढ़ता है यही है एक संस्कृति का कारण हुआ है कि पश्टिम बंगाल में जन्में हुए एंसी चेकर जी अपने बेचे का नाम सोमनाथ रगते हैं यही है एक संस्कृति यही है एक संस्कृति यही है एक संस्कृति लेकिन अध्यक जी सवाल ये है कि ये किसी सामप्रदाइक तरके नाम पर इकठ्छे नहीं हुए है ये भी एक ओड़ा हुआ बाना है ये इकठ्छे हुए है अपने गुनाहों के कारा है ये इकठ्छे हुए है एक दूसरे को बक्ष देने की सौदे बाजी के कारा है ये अपने अपरादों के बेपर्दा होने के भाय से इकठ्छे हुए है अध्यक्ष्टी ये सामप्रदाइक तरके नाम पर हुई हुई सांज़दारी नहीं है अध्यक्ष्टी ये चारा कांग औ कि चाहरा काईबी की सांजेदारी है तो सोगाती को उखनाए नहीं चाहिए इशारा समझ रहा चाहिए मैं किसकी सांजेदारी की तरफ जिपकर रगी अद्दब जी ऐसे ही ने हुआ कि कॉमन मिनमम प्रोग्राम में एक शब्त करप्शन के पेंडिंग केसिस के बारे में नहीं यह ऐसे हो गया आखिर चार लोग बैठे साली चीज़ों पर चर्चा हुई लेकिन पूरे प्रोग्राम में से बोफर्स गायब है सेंट केट्स गायब है जेमम गायब है शूगर्स केंडर गायब है प्यस्यू डिस इंवेस्मेंट स्टैम गायब है अरे जिनका धेंडोरा पीट के चुनाओं में गए थे, नर्सिंग राओ एपिटोम अफ्करप्शन की चार्जशीट निकाल कर चुनाओं में गए थे, आज उसके ऊपर एक शब्द भी नहीं, और यूरिया स्केम के ऊपर कहते हैं पुदान मंतरी, लोब टेक इस ओन कोर्स, कोई बचेगा नहीं, के दोनों के रिष्टेदार, दोनों के रिष्टेदार अभी नहीं पकड़े गए, पांच दिन का समय दिया गया, आफिर क्यों? इसलिए मैं कहते हूं, ये सांजेदारी सांपदाइता के नाम कर नहीं हुई है, ये सांजेदारी एक उसरे को माफ करने के सिध्धान के नाम कर अध्यक्ष जी, ये कहते हैं, गामथिलाज प्रस्वान कहते हैं, ये सर्कार चलेगी, आज यहां कहा जाता है, ये सर्कार चलेगी नहीं, दोडेगी पंच साल तक रहेगी, मैं पूछनाचाथी। मेरे नेता ने तो नहीं कहा बयान तो पहला विजुपटनाय काया पहला विजुपटनाय काया पहला बयान किस गहतक है वो आजपा के बुद्देन भट आचारी का बयान आया यह जयका इसकाशना को आहां किस काक न ही किस गहतक है वो आजपा के वोके ईस्टेंट में इस यह पर आखके ने क्याश्क फैली स्ट्पर्छErु असक हिए ने कर दिया कि आगे बोड़ी नरसी में आगू के हवाले से कहा गया कि चुनाव के लिए साथ महीने से एक साल के बीच में तयार रहना चाहिए ये बयान भाजपा की तरफ से तुन नहीं आया इतने अंतर विरोधों के साथ जो सरकार चल रही है क्या सांजे नाराण दत्तिवारी और मुलाह क्या सांजे ममता बेनर जी और सोमनाथ चेटर जी मैं पूछना चाहती है उत्तरा खंदी महिलाओं के सम्मान का सौधा करके नारारण दत्तिवारी मुलाहिम सिंग की बदल में क्यों बैठे है ममता जी अपने घारों की पीरा भूलकर पाथ सोमनाथ जी के साथ मतदान पेशे कर रही है ममता जी आपको बोलना है इसके लिए ड्वांस नोटिस देने की कोई जरूरत नहीं है उनको बोल लेने की जी ठीक है आपका नाम आपकी पार्टी से आएगा तो बोल लिजेगा मैं नाम क्यों ले रही हूं मैं बताना चाहती हूं अध्यक जी मैं नाम क्यों ले रही हूं मुझे वो द्रिश मुझे वो द्रिश जसका तस्याद है मेरी आखों में बसा हुआ है मैं राज्यसभा की दर्शत दीर्गा में बैठी थी इसी सदन में नसिंग राओ जी की सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर मतदान हो रहा था मैं वहां से बैठी देख रही थी एक वीलचेर के ऊपर ममता जी को लाया गया था यहीं बैठी थी वो चोतों से आए बुखर के कारण काप रही थी बराबर में बैठी दो सांसद महिलाओं ने उन्हें लाल कंबल उड़ाया वहां बैठी हुई मैं उस समय कम्मिनिस्टों क को कोस रही थी मुझे मालूम है ममता जी के विरोध के स्वर बहत मुखर होते हैं लेकिन हम उनके विरोध के अधिकार को मानने पादेते हैं, हम उनके विरोध के अधिकार को स्विक्र भी देते हैं, हम उनके आवाज को गेक करने के लिए उन पर हमला नहीं करते हैं, इसलिए पूछना चाहती हूं मम्ता जी से आज, कई सदन में CPM के साथ बैट कर मतदान करेगी, और पश्चिम बंगा में जाकर उनके विरोध की राजनित करेंगी, ये कैसी सांच है मम्ता जी, ये कैसा धट बंगा, अध्यक जी, मैं जिक्र कर रही थी, कि केमों विक्तियों में अंतर विरोध नहीं है, जो कारकमों में अंतर विरोध जलगता है, वे तो माशा अल्ला, जब इनका प्रोग्रा मैंने उसको आदि से अंतर तक पढ़ा, एक बार मुझे लगा कि कुछ गलत पढ़ा गया, ये हो नहीं सकता, मैंने उसको दुबारा पढ़ा, और पढ़ने के तुरंत बाद में रन्मू से निकला, वहाँ भारत के कम्मुनिस्ट साथियों, तुमने लेनिन से येलसिन तक का सफर एक ही सफ़ा में पूरा कर लिए, अध्यक जी, क्युप पूर, अध्यक जी, कोईलेशन के कंस्टेंस तो मैं समझ सकती है, कोईलेशन केंस्टेंस होते हैं, मजबूरियां होती है, कुछ चीजों को बरतरफ रखना पड़ता है, कुछ चीजों में सांजेधारी करनी सेक्टर निजी करन उसका कर दिया जाएगा और फॉरन कंपनी तक के लिए खोल दिया जाएगा मैं तो हैरान हुई क्योंकि एक साल पहले की बात मुझे जस्की तस्यात थी कहां गए चत्रा नन्मिश अध्यक जी आपके माध्यम से बताना चाहती हूं मैं राजी सभा में इसी इंशोरंस सेक्टर को जो प्राइविटाइज करने की एक सिफारिश मलहोत्रा कमेटी की तरफ से आई है वो लादू नतीजा ये थी वो पेटिशन और मैं आपको चौंका दू ये बात कहकर वो पेटिशन किसी और ने काउंटर साइन नहीं की थी एक MP को प्रस्तुत कर नहीं पड़ती है ये संयोग है कि चत्वरानन मिश्र राजी सभा से मेरे साथ लोग सभा में आए हैं दो चार दिन में शाइद के मंत्री भी बनने वाले हैं वो पेटिशन काउंटर साइन की थी चत्वरानन मिश्र ने और अध्यक जी मुझे कहा गया था कि अगर ये इंप्लिमेंट कर दी गई रिपोर्ट तो इस पेटिशन ये पेटिशन इंट्रक्ट्रस हो जाएगी इसलिए कम से कम इंटेरिम डिरेक्शन गर्म्मेंट को दी जाए कि ये इंप्लिमेंट नहीं हूँ पेटिशन कमेटी के अध्यक्षा के नाते मैंने सरकार को डिरेक्शन दी थी कि जब तक इस कमेटी की रिपोर्ट नहीं आ जाया हम बहुत जल्बे की रिपोर्ट देंगे तब तक मलहुतरा कमेटी की सिफारिशे लागु न की जाए और इस याचिका समीटी ने इस याचिक पर रिपोर्ट देने से पहले सारी पुलिटिकल पाइटिस के लोगों को बुलाया थे सारे राजनातिक दल के प्रतंजिया थे इसमें जागवत देरी हूँ अध्यक जी प्रेमियर घटा किस युनाइटिट फ्रंस का जनता देरी जिनकी सब्सक्राइब जिनकी इसमें क्या है अद्यक जी उसी को उन्हें बता है उस प्रतिवेवियर से करें वाट कर दे नहीं यह तो आजादी है यह कोट कर सकते क्या रोब दूँदा बता इसको का मैं आपके जल्पी बात कर रही हूं प्राइब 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 मिनिस्टर, I would like to blow your attention, please. मैं देवे गाउडा जी, सुमना चेकर जी और चाकुरान और मिश्र को सुना कर, दुबारा कहना चाहूंगी. मेरी पार्टी का फालिसी तो भार्टियों के लिए खोल दो, फॉर्मर्स के लिए मत खोलो, लेकिन आप भी पार्टी का फालिसी पढ़कर सुना रही हूं। मेरी पार्टी के हैं, आज वो राजनीती टोटल की टोटल एपसल्यूट की एपसल्यूट आप छोड़ देंगे, सिर्फ इसलिए कि सत्ता लोलुता की दोड़ में यांटी पीजे पिस्तांस के अंदर आपको कॉंग्रिस के साथ बचना है, आपको जनता दिल के साथ बचना इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ, अध्यक जी, यहां सदन में यह छोड़ सकते हैं, लेकिन बाहर जब अपने अपने छेत्रों में जाएंगे, इनका कार्करता इने छोड़ने नहीं देगा, और यह अंत्यर विरोद इस सर्कार को गिराने का कारण बनेंगे, राम बिलास प पावार शरत पावार की भूमिका नहीं निभा रहे, यह ललिता पावार की भूमिका निभा रहे, यह ललिता पावार की भूमिका निभा रहे, ललिता पावार की भूमिका निभा रहे, यह ललिता पावार की भूमिका निभा रहे, यह ललिता पावार की भूमिका निभा इसलिए भाई शरद्यादव से कहना चाहूंगी, कि ये प्रयोग नया नहीं है, मैं भाई शरद्यादव से केवल इतना कह रही थी, ये प्रयोग नया नहीं है, ये प्रयोग आपके गुरु राजनाराएं जी पहले कर चुके हैं, बीज दिन के अंदर कॉंग्रेस ने समर्थन वापस लिया था, और मेरे आदर ये नेता चनुशेकर जी बाई जे, चार महीने के अंदर इंसे समर्थन वापस लिया था, आप किस आधार पर विश्वास कर रहे हैं, किस आधार आपके विश्वास कोई आधार दिना चाहिए, इपिहास से भी कुछ नहीं सीखा, और मैं पादियस की बात क्या करूँ, मैं तो भाई शरद यादव से ही पूछू लिए, भाया, अपने समाजवादियों का इपिहास भी तो है, अभी कह रहे थे शरद यादव, दोक्तर लोहिया यहाँ पर थे, दोक्तर लोहिया थे, समाजवादियों के पास तो दोक्तर लोहिया की दो रेडिमेड उप्तियां सरकार बनाने और सरकार गिराने के लिए हर समय मौझूद है, पहली दोक्तर लोहिया ने कहा था, कौंग्रेस को हराने के लिए शेटान से भी हाथ मिलाना चाहिए, और दूसरी कहे थे डाक्तर साहब सुधरो या तूटो तो अध्यक जी अब तो कॉंग्रेस की जगे भाजपा को फ्रेम में रखकर शैतान से हाथ मिलाने की वकालत कर रहा है शरद जी लगर फोड़े दिन की बहुत हो जब होगा सुधरो या तूटो और हो भी क्यों नहीं शरद याद हो बहुत सही बात है 65 लाक वाले मंत्री मंदल में और 3 लाक वाले बंदल में तो क्यों नहीं बोलेंगे मिश्चित तोर पर चंद दिनों की बात है जब यह होगा सुधरो या तूटो इसलिए मैं एक बात कहे कर अपनी बात समात करना चाहूंगे अध्यक महुदर यह जो यह जो कहा जा रहा है कहा जा रहा है कि सर्चार पांच साल चलेगी पांच साल चलेगी नहीं अध्यक जी इस पुलिटिकल औरकेस्ट्रा विल डिस्पर्स इवन बिफोर बिगिन्स यह जो एक सामुहिक मंदली एक समुह गीत गाने के लिए आई है यह अपना अपना रागलापने के लिए इतने आदी है कि गिप शुरू होने से पहले यह शिराजा बिखर जाएगा लेकिन हाँ जितने दिन यह देश आपके हाथ में रहे इश्वर इस देश की रखा करें यह काज़ा करते हुए यह विश्वास मताभी रोब करें